विधायक की गाड़ी चल रही है, आगे पुलिस वालों की गाड़ी है, उससे पास मांगा जाता है, पास नहीं दिया जाता। और खबर ये छपती है कि विधायक साहब ने जो थाना प्रभारी थे और दो और पुलिस कर्मचारी थे, उन्हें लाइन हाजिर हाजिर करवा दिया। ये एक अखबार की कटिंग बहुत तेज़ी से वायरल होती है। हमारी नज़र इस पर पड़ती है तो हमने एसपी मैडम शालिनी अग्निहोत्री का पक्ष भी इसमें जाना है और खुद वो विधायक साहब चंद्रशेखर जी जो कि धर्मपुर से विधायक हैं कांग्रेस के और पूरी मंडी कॉन्स्टिट्यूएंसी की दस सीटों में इकलौते कांग्रेसी हैं जो जीते हैं। बाकी नौ सीट पर आपको जैसे कि पता ही है कि बीजेपी वालों ने जीत दर्ज की है। तो ये स्वयं हमारे साथ मौजूद हैं और ये बताएँगे कि क्या वो घटना थी और कितनी इस खबर में सच्चाई है, क्योंकि आज फेसबुक पर इन्होंने उसी अखबार की कटिंग को डाला अपने वाली, अपने प्रोफ़ाइल पे और लिखा है कि इस प्रकार की भ्रामक खबरें नहीं होनी चाहिए। सर, बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस छोटे से वन टू वन में आपका। क्या ये पूरा मामला था?
मुझे तो साजिश की बू आई और सुनियोजित था कि ये छपना है। ये पहली बार नहीं घटा है। एक जिम्मेवार न्यूज़पेपर है भारत का और चूँकि पिछले तीन महीने से लगातार इस पत्रिका के ऊपर हम नज़र मारते हैं तो ये राज्य सरकार का जितना भी एफर्ट है, उस एफर्ट को बैक पेज पे और फ्रंट पेज पे उन सब चीज़ों को लाने की कोशिश कर रही है, जिससे ऐसा प्रस्तुत हो कि सरकार जो है काम नहीं कर रही है। दूसरा, ऐसा कोई दिन नहीं है जिस पर इनका सीधा हमला जो है वो माननीय सुखविंदर सिंह सुक्खू जी की सरकार के ऊपर या उनके साथ जुड़ा हुआ जो प्रशासन है उसके ऊपर ना हो। स्वाभाविक सी बात है, हम क्षेत्र के अंदर काम कर रहे हैं और जिस बात का ज़िक्र किया है, ये कहीं भी ऐसा हुआ ही नहीं है, कोई ना मुझे पुलिस की गाड़ी मिली, ना मेरे साथ कोई गाड़ी आगे थी, ना कोई पीछे थी। मैं तो जो प्रभारी जिनकी बात ये हुई है, जिनको लाइन हाजिर हुए हैं, मैं तो इनसे पिछले डेढ़ दो महीने में मिला ही नहीं हूँ। ये कहीं मुझसे बात ही नहीं हुई है। अभी प्रशासन की हमने मेला में मीटिंग ली थी तो इनके दो या तीन नंबर के अधिकारी उस मेला की मीटिंग में आए थे और डीएसपी साहब स्वयं थे। ये प्रभारी तो मुझे तब भी नहीं मिले। अब बात आती है कि जी ये छापा क्यों गया? छापा इसलिए गया क्योंकि ये छापने के लिए तैयारियाँ पहले से कर रखते हैं। जिस दिन माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे क्षेत्र के एकमात्र आईपीएस अधिकारी जिनकी दुखद मृत्यु हुई थी धर्मशाला में, उनके परिवार से मिलने के लिए राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा से निकलकर अगले दिन यहाँ पहुँचे और सीधे धर्मपुर हलके के अंदर आए और पिछले मंत्री महेंद्र सिंह जी की पंचायत में ही ये घटना घटी थी, दुखद घटना। तो मुख्यमंत्री जी उनके यहाँ जा रहे थे। तो मंत्री जी ने, पिछले मंत्री जी ने अपने पूरी कार्यकारिणी प्रधान और ये सब वहाँ बुलाकर नारे लगवाए मुख्यमंत्री जी के स्वागत के, जबकि मुख्यमंत्री जी का जो कार्यक्रम था वो शोक व्यक्त करने का था। और अगले दिन अखबार छापती है कि जी जादू की जफ्फी मंत्री जी को, मंत्री जी ने मुख्यमंत्री को डाल दी है। ये छपा और ये छपा नहीं कि उन्होंने उस परिवार के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की। महेंद्र सिंह जी की वो पंचायत का वो परिवार के थे, चाहते तो वो भी मुख्यमंत्री के साथ चल पड़ते, हम तो उसमें कोई आपत्ति नहीं थी, लेकिन वहाँ जाने के बजाय उन्होंने मुख्यमंत्री का स्वागत किया और अपने घर पे रुक गए। एक बात। दूसरी बात, हमारे यहाँ से एक ऑफिस डी नोटिफाई हुआ, हॉर्टिकल्चर डिप्टी डायरेक्टर ऑफिस। माननीय मुख्यमंत्री जी जी से हमने इस बारे में बात की कि भारत सरकार की योजना के तहत ये दफ्तर भी चल रहा है, तो इसको बंद करने का, इसको बंद करने का कोई सवाल नहीं है। तो मुख्यमंत्री जी ने कहा कि समय पर हम इसको रीनोटिफाई कर देंगे। जैसे ही वो दोबारा नोटिफाई हुआ, उस दिन फिर ने खबर खबर छापी कि ये दफ्तर जो है वो जादू की जफ्फी के असर से दफ्तर खुल गया। हम क्या कर रहे हैं फिर? प्रदेश की सरकार क्या कर रही है? अगर महेंद्र सिंह जी ही या भाजपा ही प्रदेश की सरकार को जफियाँ डाल के चलाएगी तो ये जो जयराम जी आज यहाँ पे हल्ला कर रहे हैं मंडी में आके, है ना, और मन आक्रोश निकाल रहे हैं अपना, मन का आक्रोश है उनका। अभी जन आक्रोश तो उनके खिलाफ था, अगर वो जन आक्रोश उनके खिलाफ नहीं होता तो ये सत्ता से बाहर जाते कैसे? ये तो मन में आक्रोश फूट रहा है, उसको ये अभिव्यक्त कर रहे हैं, ये करें, ये खुले हैं। लेकिन जिस तरह से अब ये पेश कर दिया गया, एक नया नाटक प्रस्तुत कर दिया गया, मुझसे बात नहीं हुई है, मेरा वर्जन पूछ लेते, आप एसपी मंडी का वर्जन छाप देते, आप डीएसपी का वर्जन छाप देते, आप किसी से बात नहीं कर रहे।
नहीं, उन्होंने मंडी पुलिस, ये जो अपने शालिनी अग्निहोत्री मैम हैं, उनका पक्ष उन्होंने छापा है। हालाँकि मेरी शालिनी मैम से बात हुई इसी मामले पे एसपी मंडी से। उन्होंने ये कहा है कि जो गाड़ी उनको जो सरकारी गाड़ी जो इस्तेमाल करते थे, उसमें वो कुछ, वो उसको पर्सनल यूज़ के बेनिफिट्स के लिए यूज़ किया जा रहा था। एक ये था रीज़न और कुछ उनकी डिसिप्लिनरी कंप्लेंट्स थी पहले से। इसमें जो आपका वाला जो एंगल है, ये कतई नहीं है। तो उन जो दो पहले की जो कंप्लेंट्स थी और ये जो सामान ढोने वाली पुलिस की गाड़ी में, उसके बिना पे उनको लाइन हाजिर किया गया है। तो ये मुझे शालिनी मैम ने बताया फ़ोन पे।
नहीं, वो अपने जिम्मेवार अधिकारी हैं, वो अपने बारे में स्वयं जो भी उनकी जानकारी होगी वो खुद उस बारे में प्रेस को भी और जनता को भी बताएँगी। लेकिन जहाँ तक मेरा पक्ष था, मेरा कोई इस बात से वो लेना देना ही नहीं था।
आपने अखबार अखबार के से ये मुद्दा उठाया जो उनके ब्यूरो है या जो
नहीं, अब मुद्दे वाले उठाने वाला तो समय चला गया।
अब इनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। जो मेरे पास कानूनी सलाहें हैं, जो मेरे वकील लोग मुझे सलाह देंगे, जो कानूनी पक्ष है, मैं उसमें एक्सप्लोर, उसको एक्सप्लोर करूँगा। और बहुत लंबे समय तक मैं इनको झेल चुका हूँ, स्थानीय पत्रकार को भी झेल चुका हूँ और इस अखबार को भी झेल चुका हूँ। मैं इसमें बड़ा स्पष्ट हूँ। नीति के आधार पर जो भी बा, बात बनेगी हम उस पर एक्शन लेंगे।
मतलब कि आप पिछले एक दो दिनों में कोई भी आपका ऐसा इंसिडेंट नहीं हुआ है जिसमें पुलिस की गाड़ी आगे चल रही हो, उसने आपको ओवरटेक ना किया हो, ऐसा?
अरे नहीं, दूर दूर तक नहीं था कोई, दूर दूर तक कोई जिक्र ही नहीं था, इनके साथ कोई बात ही नहीं है, मुझे मिले ही नहीं है कहीं भी, इनसे कोई मेरी बात ही नहीं हुई है। अगर कोई ऑन रिकॉर्ड बात हुई है तो मैं चाहूँगा कि जिसके सामने भी बात हुई है वो सामने आ जाए। ये मेरा क्षेत्र है, मुझे पास लेना हो, मुझे भी दिखता है कि अगर पास ही लेना हो, अगर यही स्टोरी हम मान लें तब भी पास वही मिलता है जहां पे मिलता है। अब आप ऊपर से थोड़ा कूद के थोड़ा ना जाओगे, पर ये बात ही नहीं हुई है, कहीं जिक्र ही नहीं हुआ है। तो ये जो स्टोरी फैब्रिकेट की गई है, इसमें स्थानीय पत्रकार के जो मास्टर हैं, आप ट्रैक रिकॉर्ड चेक करिए, धर्मपुर की जो डेट लाइन है उसको चेक करेंगे, उसमें हमारा पक्ष पिछले 20 साल में कभी छपा ही नहीं है। ये एक तरफा छपता है और उसी की सीरीज में ये अपने आकाओं को खुश करने के लिए एक नया शगुफा है और स्वाभाविक है मौजूदा सरकार को कटघरे में खड़ा करने की ये नाकाम कोशिश है और हम इसका जवाब कानूनी तौर पे भी देंगे। और मैं विधानसभा माननीय जो स्पीकर हैं, मैं उनसे बात करूंगा, इस पे विशेषाधिकार अगर बनता है तो मैं उस हद तक जाऊंगा और ये आर पार की बात है।
चलिए, तो ये थे विधायक चंद्रशेखर जी धर्मपुर से, और ये कह रहे हैं कि जो इस प्रकार की खबर छपी है एक अखबार में तो उसके ऊपर एक कानूनी कार्रवाई अमल में लाएंगे और इस प्रकार की कोई भी घटना नहीं घटी है कि पुलिस की गाड़ी से ये ओवरटेक लेने की कोशिश कर रहे थे, उन्होंने इन्हें ओवरटेक करने नहीं दिया तो आ, कुछ देर मतलब ओवरटेक करने नहीं दिया तो उन्हें एक प्रभारी और दो पुलिस के कर्मचारियों को लाइन हाजिर करवाया गया है एसपी ऑफिस में। तो ये कह रहे हैं कि ऐसा।
मैं इस पे एक बात और भी कहना चाहता हूँ। देखिए, पत्रकारिता, मैं भी स्टूडेंट रहा हूँ पत्रकारिता का। पत्रकारिता का स्तर जिस तरह से आज की डेट में हमारे सामने प्रस्तुत हुआ है, ये ये स्तर हमने कहीं नहीं पढ़ा, ये येलो जर्नलिज्म है। ये आप ये पूरी तरह से चीजों को डिस्टॉर्ट करके जनता में पेश करोगे। अब मैं ये भारत के स्तर पे ये चीज वायरल कर दी गई, अब मैं कहां कहां इसकी सफाइयां देता फिरूंगा, कौन सुनेगा मेरी सफाई को? जनता तो एक तरफा तस्वीर बना के बैठ जाएगी। और पहले ही जनता का विश्वास राजनीतिक लोगों पे आ, कम रहता है। हम विश्वास पैदा करने के लिए हर भरसक प्रयास करते हैं, लेकिन इस तरह के जो इंसिडेंट्स हैं ये जनता के विश्वास को तोड़ देते हैं। तो मैं चाह दूं, चाहूंगा कि जिम्मेवारी पूर्ण निर्णय लें। अखबार का मैनेजमेंट भी इस पत्रकार के बारे में लें, अन्यथा प्रकाशक तक इस बात की आंच आने वाली है।
आप पूरे अखबार के खिलाफ नहीं है मतलब मेरे को ऐसा लग रहा है सिर्फ आप वो जो पर्टिकुलर पत्रकार हैं उनके।
मैं क्यों मैं क्यों हूं, लेकिन जो छाप रहे हैं उनको भी प्रकाशक को चाहिए कि एक बहुत बड़े जिम्मेवार आदमी के खिलाफ आप जब हेडलाइन हिमाचल प्रदेश के पैमाने पर छाप रहे हो, तो मेरा पक्ष भी सुन लो, मेरा पक्ष को आप एक छोटा सा ही स्पेस दे दो, लेकिन पता तो कर लो। और ये भी नहीं हुआ है, तो मुझे दुख है, ये बात लगी है, मैं इससे पीड़ा में हूँ। और ये जो मेरी इज्जत को इन्होंने तार तार करने की एक कोशिश की है, मैं इसके खिलाफ हूँ और इसको लेकर जो कुछ भी आवश्यक कदम होंगे हम उठाएंगे।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।